नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube परिवार RS_STUDYTRICK परिवार में। और जैसा कि आप थंबनेल में देख रहे हो और आप सभी को पता है कि अपनी राम सिंह यादव की पुस्तक के पूरे 50 अभ्यास पेपर कंप्लीट होने के पश्चात हम लेकर आए हैं हैराल्ड पुस्तक के पूरे 50 अभ्यास पेपर सेट, जिसमें से आज के वीडियो में हम उन 50वें पेपर के पूरे 50 क्वेश्चन करेंगे, जिसमें सामान्य ज्ञान, सामान्य विज्ञान, गणित एवं रीजनिंग सहित पूरे 50 प्रश्न दिए गए हैं। और यदि आपकी प्रतियोगी परीक्षाओं में तैयारी अच्छी है तो इन 50 में से कम से कम 40 प्लस का आपको टारगेट रखना होगा। और अंत में कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताना होगा कि 50 में से आप कितने सही कर पाए। साथ ही इन सभी वीडियो की पीडीएफ फाइल तथा अनेक प्रकार के नोट्स यदि आप प्राप्त करना चाहते हो तो आज ही हमारे TELEGRAM चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लीजिए ताकि आने वाले वीडियो की पल पल की अपडेट आप तक पहुंचती रहे। चलते हैं पहले क्वेश्चन की ओर। पहले पार्ट में हम जीके के 15 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करेंगे। तो ये पहला भाग है जिसका जीके का पहला क्वेश्चन है कि शांत घाटी किस राज्य में स्थित है? तमिलनाडु, केरल, असम या अरुणाचल प्रदेश। तो शांत घाटी या साइलेंट वैली किस राज्य में स्थित है? इसका right answer option number B होगा, केरल में स्थित है। इसके अलावा साक्षरता की दृष्टि से केरल का क्या है? प्रथम स्थान है। सर्वाधिक साक्षरता दर वाला राज्य केरल है और केरल का लिंगानुपात भी सर्वाधिक है। तो अरुणाचल प्रदेश का जनसंख्या घनत्व सबसे कम है। सबसे कम जनसंख्या घनत्व किसका? अरुणाचल प्रदेश का। सर्वाधिक घनत्व की बात करें तो वह बिहार का है। अरुणाचल प्रदेश की राजधानी क्या है? ईटानगर है। तो केरल की राजधानी है तिरुवनंतपुरम। नेक्स्ट है, अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा कौन सी है? भूमध्य रेखा, 0 डिग्री देशांतर, 90 डिग्री पूर्वी देशांतर या 180 डिग्री देशांतर। तो अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा कौन सी है? 180 डिग्री देशांतर, ऑप्शन नंबर डी राइट होगा। भूमध्य रेखा को हम 0 डिग्री अक्षांश या विषुवतीय रेखा भी कहते हैं। भारत का केंद्रीय औषधि अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? दिल्ली, बेंगलुरु, चेन्नई या लखनऊ। तो भारत का केंद्रीय औषधि अनुसंधान संस्थान आपके उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ में स्थित है, ऑप्शन नंबर डी राइट होगा। राष्ट्रपति द्वारा राज्यसभा के सदस्यों के नामांकन का नियम किस देश के संविधान से लिया गया है? अमेरिका, आयरलैंड, दक्षिण अफ्रीका या फ्रांस। तो फ्रांस से क्या लिया गया? फ्रांस से ली गई है गणतंत्रात्मक व्यवस्था। तो दक्षिण अफ्रीका से लिया गया संविधान संशोधन की प्रक्रिया दक्षिण अफ्रीका से ली गई है। तो आयरलैंड से लिया गया है नीति निर्देशांक तत्व। आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना कि नीति निर्देशांक तत्व तो आयरलैंड से लिया गया है, परंतु आपके मूल कर्तव्य किस देश से लिए गए हैं? यहाँ पे दिया गया संयुक्त राज्य अमेरिका, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा नामांकन का नियम अमेरिका से लिया गया। इसके अलावा मौलिक अधिकार भी अमेरिका से लिए गए हैं।
सर्वसत्ता संपन्न संसद की अवधारणा किस देश की देन है? इंग्लैंड, भारत, फ्रांस या जापान? तो सर्व सत्ता संपन्न संसद आपके ब्रिटेन की देन है, ऑप्शन नंबर ए राइट होगा। राष्ट्रीय ग्राम विकास संस्थान कहाँ स्थित है? नई दिल्ली, मुंबई, हैदराबाद या कानपुर? तो राष्ट्रीय ग्रामीण विकास संस्थान आपके तेलंगाना की राजधानी हैदराबाद में स्थित है, ऑप्शन नंबर सी राइट होगा यहाँ पे। भारत के संविधान का निर्माता किसे माना जाता? महात्मा गांधी, बी आर अंबेडकर, जवाहरलाल नेहरू या बी एन राव? तो संविधान का निर्माता जो प्रारूप समिति के अध्यक्ष भी थे, कौन थे? डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। और भीमराव अंबेडकर को ही संविधान का निर्माता माना जाता है, ऑप्शन नंबर बी राइट होगा। भारत की आत्मा गांवों में निवास करती है, ये कथन किस व्यक्ति ने कहा था? विनोबा भावे, जयप्रकाश नारायण, नेहरू या महात्मा गांधी? तो भारत की आत्मा गांवों में निवास करती है, ये बात महात्मा गांधी जी ने कही थी, ऑप्शन नंबर डी राइट होगा। गांधी जी द्वारा सन 1933 तक संपादित समाचार पत्र का नाम क्या था? सर्वोदय, आर्य, टाइम्स ऑफ इंडिया या यंग इंडिया? तो गांधी जी द्वारा 1933 में संपादित समाचार पत्र का नाम था Young India, option number D right होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत सेवक समाज की स्थापना किसने की? बाल गंगाधर तिलक, गोपाल कृष्ण गोखले, सुरेंद्रनाथ बनर्जी या दादा भाई नौरोजी? तो भारत सेवक समाज की स्थापना किसने की थी? गोपाल कृष्ण गोखले। और गोपाल कृष्ण गोखले ही आपके कौन थे? गांधी जी के राजनीतिक गुरु भी थे गोपाल कृष्ण गोखले। अंग्रेजों द्वारा निम्न में से किस क्रांतिकारी को फांसी की सजा दी गई? जतिन दास, चंद्रशेखर आजाद, राजगुरु और कल्पना दत्त। तो किन्हें दी थी? आप सभी को पता है कि सुखदेव, राजगुरु और भगत सिंह को एक, एक साथ फांसी की सजा दी गई थी। तो यहाँ पे कौन सा उत्तर राइट होगा? Rajguru, option number C right होगा यहाँ पे। मोती मस्जिद निम्न में से किस नगर में स्थित है? आगरा, जयपुर, लाहौर या अहमदाबाद? तो मोती मस्जिद कहाँ पर स्थित है? आपके आगरा में स्थित है, ऑप्शन नंबर ए राइट होगा। एल टी ई का विस्तारित रूप क्या है, वो भी मोबाइल के संदर्भ में बताना है। तो एल टी ई का विस्तारित रूप होगा, फुल फॉर्म होगी एल टी ई की क्या होगी? Long term evolution, option number C right होगा यहाँ पे। येन किस देश की मुद्रा का नाम है? युगोस्लेविया, मेक्सिको, जापान या थाई? तो येन किस देश की मुद्रा का नाम है? येन आपके हैं जापान की मुद्रा का नाम, ऑप्शन नंबर सी राइट होगा। इसके अलावा जापान की राजधानी क्या है? टोक्यो है। और जापान की सांसद को किस नाम से जाना जाता है? तो जापान की सांसद को डाइट के नाम से जाना जाता है। और जापान का मैनचेस्टर किस शहर को कहा जाता है? तो वो ओसाका को जापान का मैनचेस्टर कहा जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन और जीके का लास्ट क्वेश्चन है कि नासिक किस नदी के किनारे स्थित है? नासिक महाराष्ट्र का एक प्रसिद्ध शहर है जो कि किस नदी के किनारे स्थित है? महानदी, ताप्ती, कृष्णा या गोदावरी? तो इसका right answer option number D होगा, गोदावरी नदी के किनारे स्थित है। और इसके साथ ही आपके जीके के पंद्रह मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कंप्लीट होते हैं। और नेक्स्ट पार्ट में हम करेंगे साइंस के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। विज्ञान का पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर दिया गया कि निम्न में से विटामिन ई का अच्छा स्रोत कौन सा होता है? मांस, घी, पीला योक या ताज़ी सब्जियाँ। तो विटामिन ई का सबसे अच्छा स्रोत ताज़ी सब्जियाँ होती है। ऑप्शन नंबर डी राइट होगा। पेनिसिलिन किससे प्राप्त की जाती है? फफूंद, शैवाल, वायरस या जीवाणु? तो पेनिसिलिन आपके ऑप्शन नंबर ए राइट होगा, फफूंद से प्राप्त की जाती है। मानव शरीर में कुल हड्डियों की संख्या यह आपको बताया गया है, कंकाल तंत्र पढ़ाते समय कितनी होती है? अक्षीय कंकाल और उपांगीय कंकाल की मिलाकर कुल 206 हड्डियां होती हैं। ऑप्शन नंबर ए सही होगा। पित्त का स्रोत क्या होता है? पित्ताशय, यकृत, पित्तवाहिनी या अग्नाशय? तो पित्त का स्रोत यकृत होता है। ऑप्शन नंबर बी राइट होगा इस क्वेश्चन का। और नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया इसके साथ ही कि उस विटामिन का नाम बताइए जो किसी भी मांसाहारी भोजन में नहीं मिलता है। तो ध्यान रहे एकमात्र विटामिन ऐसा है विटामिन सी, जो केवल खट्टे फलों में प्राप्त होता है, किसी भी मांसाहारी तत्व से प्राप्त नहीं होता। ऑप्शन नंबर बी राइट होगा यहाँ पे। मानव शरीर का सबसे बड़ा अंग कौन सा होता है? अंग की जगह ग्रंथि होता तो अच्छा होता क्वेश्चन। हृदय, मस्तिष्क, यकृत या गुर्दा? तो सबसे बड़ा अंग या सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी होती है? यकृत होती है। ऑप्शन नंबर सी राइट होगा यहाँ पे। वाहनों के अग्रदीपों या हेडलाइटों में किस प्रकार के दर्पण का इस्तेमाल होता? समतल दर्पण, अवतल दर्पण, उत्तल दर्पण या परवलयीय दर्पण? तो हेडलाइट में किस दर्पण का प्रयोग किया जाता है? अवतल दर्पण का प्रयोग किया जाता है। ऑप्शन नंबर बी राइट होगा। किसी बिजली की स्त्री को गर्म करने के लिए किस धातु का प्रयोग किया जाता है? तांबा, टंगस्टन, निक्रोम या जस्ता? तो बिजली के प्रेस को गर्म करने के लिए निक्रोम का प्रयोग किया जाता है। ऑप्शन नंबर सी राइट होगा यहाँ पे। सूर्य के सबसे निकट ग्रह कौन सा होता है? पृथ्वी, बुध, मंगल या शुक्र? तो सबसे निकट ग्रह की बात करें तो कौन सा होगा? ऑप्शन नंबर बी राइट होगा, बुध ग्रह सबसे निकट है। तो सबसे दूर कौन सा है? सबसे दूर आपका वरुण है। जंग से बचाने के लिए लोहे से बनी पानी के पाइपों पर जस्ते की परत चढ़ाने को क्या कहते हैं? तो जो लोहे पर जस्ते की परत चढ़ाई जाती है वो भी जंग से बचाने के लिए, उसे हम कहते हैं यशद लेपन। तो क्या होगा? जस्ते की परत चढ़ाना नहीं होगा, मिश्र धातु नहीं होगा, वल्कनीकरण नहीं होगा, यशदीकरण या यशद लेपन राइट होगा, ऑप्शन नंबर डी।
यूरेनियम विखंडन की सतत प्रक्रिया को जारी रखने में किस कण की जरूरत होती है? इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन या पॉजिट्रॉन? तो यूरेनियम विखंडन की प्रक्रिया को जारी रखने के लिए न्यूट्रॉन की आवश्यकता पड़ती है। ऑप्शन नंबर सी राइट होगा इस क्वेश्चन का। पेट्रोल की स्फोटक रोधी गुणवत्ता बढ़ाने के लिए निम्न में से किसे इस्तेमाल किया जाता है? टेट्रोमेथिल सीसा, टेट्राएथिल सीसा, ट्राईमेथिल सीसा या ट्राईएथिल सीसा? तो किसके किसका इस्तेमाल किया जाता है पेट्रोल की स्फोटक रोधी गुणवत्ता बढ़ाने के लिए? ऑप्शन नंबर ए राइट होगा, टेट्रामेथिल सीसा की आवश्यकता पड़ती है। नाइट्रोजन युक्त उर्वरक के उत्पादन का मुख्य स्रोत क्या होता है? अमोनिया, नाइट्रिक अम्ल, नाइट्रोजन या नाइट्रोजन डाइऑक्साइड? तो नाइट्रोजन युक्त उर्वरक के उत्पादन का मुख्य स्रोत अमोनिया होता है। ऑप्शन नंबर ए सही होगा। इंसुलिन का आविष्कार किसने किया? तो इंसुलिन का आविष्कार इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए बार्टिंग ने किया था। ऑप्शन नंबर ए सही होगा इसका भी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रेडियो सक्रिय स्ट्रोंशियम 90 के कारण कौन सा कैंसर होता है? तो रेडियो सक्रिय स्ट्रोंशियम 90 के कारण आपका स्किन कैंसर होता है, त्वचा का cancer. Option number B right होगा। और इसके साथ ही आपके साइंस के पंद्रह मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कंप्लीट होते हैं। और नेक्स्ट पार्ट में हम करेंगे गणित के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। गणित का पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर दिया गया कि दो अंकों वाली एक संख्या और उसके अंक उलट देने पर प्राप्त होने वाली संख्या का योग एक वर्ग है, तदनुसार इस प्रकार की कुल संख्याएं कितनी हैं? दो अंकों की संख्या में इकाई का अंक क्या होगा? इकाई का अंक सबसे छोटा एक होगा, ठीक है। और दहाई का अंक क्या होगा? दहाई का इकाई के अंक को हमें एक से गुणा करना और दहाई के अंक को दस से गुणा करना, यही होता है दो अंकों की संख्या में। जैसे हमारे पास एक संख्या पच्चीस, तो इसे हम इस प्रकार लिख सकते हैं दो गुणा दस, क्योंकि दहाई का अंक दस से गुणा करते हैं, प्लस इकाई के अंक को एक से गुणा कर दो, पाँच गुणा एक, तो दो गुणा दस कितने हो जाएंगे? बीस और पाँच पच्चीस। इसी प्रकार होता है। तो दस और एक कितने हो जाएंगे? ग्यारह। तो उस संख्या के अंकों योग संभवतः ग्यारह होगा, ठीक है। किस प्रकार? जैसे ग्यारह अब किस किस का होगा? सबसे पहली हो जाएगी नौ और दो ग्यारह होता है। फिर क्या हो जाएगी? फिर हो जाएगी आठ और तीन, फिर हो जाएगी सात और चार, फिर कितनी आ जाएगी? फिर आ जाएगी आपकी छः और पाँच, फिर पुनः यही आ जाएगी पाँच और छः, चार और सात, तीन और आठ, नौ और दो, कितनी हो गई? एक दो तीन चार और चार कितनी हो जाएगी? आठ। Option number B D right होगा इस क्वेश्चन का। किसी संख्या को चौबीस से भाग देने पर शेषफल सोलह आता है, तदनुसार यदि उस संख्या में बारह का भाग दिया जाए तो शेषफल कितना आएगा? चौबीस में बारह का पूरा पूरा भाग जाता है तो आगे वाले सोलह में देख लो शेषफल कितना बचेगा, ठीक है। तो सोलह में और बारह का अंतर है चार, तो उसमें शेषफल कितना बचेगा? चार, बारह का भाग दिया जाएगा। तो ऑप्शन नंबर बी राइट होगा यहाँ पे।
सात की घात इकहत्तर गुणा छः की घात तिरसठ गुणा तीन की घात पैंसठ के गुणनफल में इकाई का अंक क्या होगा? तो सात की घात देखिए, सात की घात एक का मान में इकाई का अंक सात होता है, सात की घात दो में इकाई का अंक उनपचास में नौ होता है, सात की घात तीन का मान कितना होता है तीन सौ तैंतालीस, तो इकाई का अंक क्या हो जाएगा चार, और सात की घात चार का में इकाई का अंक होता है एक, और चार घात आने के पश्चात फिर वही आ जाएगा सात नौ तीन एक, सात नौ तीन एक। तो इस प्रकार चार घात आने के पश्चात हम बात करेंगे। तो अब दिया क्या गया, दिया गया सात की घात इकहत्तर, तो इकहत्तर में चार का भाग देंगे सत्रह चौक अड़सठ, शेषफल कितने बचेंगे तीन, तो पहले आएगा सात की घात तीन, और तीन घात आएगी तो इकाई का अंक कितना आएगा तीन आएगा। अभी अभी हमने देखा तो एक तो लेना हमें तीन। छः की घात चाहे कितनी भी हो इकाई का अंक क्या आएगा छः ही आएगा, तो गुणा छः। अब आगे तीन की घात कितनी दी गई है, तीन की घात दी गई है हमारे पास पाँच, सात की घात एक तीन आएगा, सात की घात तीन में इकाई का अंक, छः की घात कितनी भी हो छः आएगा, तीन की घात पैंसठ। अब तीन की घात एक हो तो इकाई का अंक तीन आएगा, तीन की घात दो हो तो कितना आएगा नौ आएगा, तीन की घात तीन होती है तो सत्ताईस में इकाई का अंक सात आता है, और तीन की घात आपकी क्या होनी चाहिए होगी चार होगी तो कितनी होगी इक्यासी, फिर एक आ जाएगा, फिर यही आएगा, तो चार घात के बाद ये समा, समान होता है तो कितना होगा सोलह चौके चौंसठ, कितने शेषफल बचेंगे पैंसठ में से चौंसठ घटाएंगे एक, तीन की घात एक का मतलब कितना आना चाहिए तीन ही आना चाहिए, तो तीन, छः तीन अठारह और अठारह तीन चौवन, और चौवन में इकाई का अंक कितना आएगा चार आएगा। ऑप्शन नंबर डी राइट होगा यहाँ पे। दो संख्या का एलसीएम अड़तालीस है, यदि वे संख्याएं दो अनुपात तीन के अनुपात में है तो उन संख्याओं का योग कितना हो। हो सकता है वो संख्याएं आपके गुण गुणनफल के रूप में ही होगी, तो इनका गुणनफल कितना होता है अनुपातों का गुणनफल दो इंटू तीन कितना हो जाएगा तीन दूने छः, छः बराबर अड़तालीस है तो एक का मान कितना हो जाएगा, एक का मान हो जाएगा अड़तालीस में छः का भाग देंगे आठ, तो वो संख्या ही कौन सी हो जाएगी आठ दूने सोलह और आठ आठ तीन चौबीस, ठीक है सोलह और चौबीस, तो सोलह और चौबीस का योग कितना होगा, उन संख्याओं का योग पूछा है तो सोलह और चौबीस चालीस, ऑप्शन नंबर सी राइट होगा। एक बटे रूट दो प्लस एक प्लस एक बटे रूट तीन प्लस दो प्लस एक बटे रूट इस प्रकार डैश डैश करके सौ। तो इसके लिए आपको सीधा सीधा बताया गया कि अंश के रूप में यदि एक ही हो और ये निरंतर बढ़ते हुए क्रम में है तो सबसे बड़ा वाला लास्ट वाला अंक उठाना, यहाँ पे रूट सौ है तो रूट सौ में से घटाना, किसे घटाना, सबसे छोटा कौन सा है यहाँ पे सबसे छोटा एक है तो एक घटा दो, ठीक है। तो रूट सौ का मान कितना होगा दस, और दस में से एक घटाएंगे तो कितना आएगा नौ, ऑप्शन नंबर बी राइट होगा यहाँ पे।
एक हाथ घड़ी का अंकित मूल्य सोलह सौ रुपये है। एक विक्रेता उसका विक्रेता खरीदार को क्रमशः दस प्रतिशत तथा अक्स प्रतिशत की छूट देता है तो खरीदार उसे बारह सौ चौबीस में खरीद लेता है। तदनुसार अक्स का मान क्या होगा? पहले दस प्रतिशत की छूट देता है तो सोलह सौ का दस प्रतिशत एक सौ साठ होता है तो वह कितने में बेचेगा? वो खरीदेगा आपका चौदह सौ चालीस में। अब चौदह सौ चालीस पर वह कुछ छूट देकर बारह सौ चौबीस में खरीदता है तो कितने रुपए की छूट देता है बारह सौ चौबीस? कितने रुपए की छूट देता है? ये छूट देता है आपका छः और दो सौ सोलह रुपये की छूट देता है, ठीक है। तो अब ये कितना प्रतिशत है चौदह सौ चालीस का? दो सौ सोलह तो दो सौ सोलह बट्टे चौदह सौ चालीस गुणा क्या करेंगे? गुणा कर देंगे हम सौ से। क्या करेंगे? ज़ीरो से ज़ीरो काट लेंगे। ये बारह से कटता है, कितनी बार कटेगा? बारह गुणा बारह बारह का स्क्वायर होता है एक सौ चौवालीस। ये बारह से कट, कटेगा, बारह एक कम बारह, कितने शेषफल बच रहे हैं आपके? नौ शेषफल बच रहे हैं, छः उतारा बारह अट्ठे छियानवे, अठारह बट्टे बारह, छः से ये अठारह तीन बार और बारह कटेगा दो बार, ठीक है। दो से दस कट जाएंगे पाँच बार और पाँच तीन पंद्रह, दूसरी छूट पंद्रह प्रतिशत की देगा। ऑप्शन नंबर सी राइट होगा। एच तथा डब्ल्यू की मासिक आय का अनुपात चार अनुपात तीन है, खर्चों का अनुपात तीन अनुपात दो है। यदि उनके प्रत्येक रुपए छह सौ प्रति मास की बचत कर लेता है तो डब्ल्यू की आय कितने रुपए थी? दोनों बचत समान करते हैं तो आपको बताया गया आय का अनुपात चार तीन हो जाएगा, खर्चों का अनुपात तीन दो हो जाएगा, वज्र गुणा करवा लो, चार तीन बारह, तीन तीन कितने हो जाएंगे? तीन तीन हो जाएंगे आपके नौ। अब इसका अंतर कितना? तीन और दो का एक, और वज्र गुणा का अंतर हो जाएगा तीन, गुणा किससे करवाना? छह सौ से। तीन से छह सौ कितनी बार कटेगा? दो बार, सॉरी चार दूने आठ होगा यहाँ पे, चार दूने आठ, तीन तीन नौ, एक ही बचेगा। तो एक बटे एक गुणा छह सौ मान कितना आएगा? छह सौ ही आएगा। तो इसकी एच की आय कितनी हो जाएगी? एच की आय हो जाएगी छः चौके चौबीस सौ और डब्ल्यू की आय हो जाएगी छः तीन अठारह सौ, ठीक है। तो अठारह सौ जिस ऑप्शन में है वो राइट होगा क्योंकि डब्ल्यू की पूछा है, ऑप्शन नंबर सी राइट होगा। ए बटे बी बराबर दो अनु दो बटे तीन, या हम कह सकते हैं कि ए अनुपात बी बराबर दो अनुपात तीन है, बी बटे सी बराबर चार बटे पाँच है, तो ए प्लस बी अनुपात बी प्लस सी। तो पहले हमें इन तीनों का अलग अलग अनुपात ज्ञात करना, ए बी और सी का। ए अनुपात बी कितने है? दो अनुपात तीन है, जहाँ पे खाली दिखाई दे पास वाला तीन लिख दो, ठीक है। बी अनुपात सी है चार अनुपात पाँच, चार अनुपात पाँच है, यहाँ पे खाली है चार लिख दो। कितने हो जाएंगे? चार दूने आठ, चार तीन बारह और पाँच तीन कितने हो जाएंगे? पंद्रह। अब पूछा क्या गया? ए प्लस बी, आठ, ए का आठ हो गया, बी का बारह, बारह आठ और बारह कितना हो जाएगा? बीस। अनुपात बी प्लस सी बारह और पंद्रह सत्ताईस, बीस अनुपात सत्ताईस, जिस ऑप्शन में ऑप्शन नंबर डी राइट हो जाएगा।
ए बी की तुलना में दुगुना बेहतर काम करता है। मान लो बी एक काम करता है तो ए कितना काम करेगा? दो काम करेगा। बी एक आदमी के बराबर काम करता है तो ए दो आदमियों के बराबर काम करेगा, ठीक है। और वे दोनों मिलकर एक कार्य को चौदह दिनों में पूरा करते हैं। अब देखो आपको एम डब्ल्यू टी का फॉर्मूला बताया, एम डब्ल्यू टी, पहले ये दोनों मिलकर टी का मतलब टाइम कितने दिनों में, चौदह दिनों में काम करते, एक काम है। अब आदमी कितने हैं, दो आदमी नहीं है, क्योंकि एक आदमी तो बी को गिना हमने और एक को कितने आदमियों के बराबर गिना, दो आदमियों के बराबर गिना है, तो दो और एक कितने हो जाएंगे, तीन आदमी हैं, ठीक है। तदनुसार ए अकेला उस काम को करे तो कितने दिनों में, अब ए कितने आदमियों के बराबर, दो आदमियों के बराबर, तो दो आदमी उसी काम को कितने दिनों में, टी लिख देते टाइम वी शेप में गुणा करवाना, जो बचे उसका भाग देना, ठीक है। तो तीन इंटू एक इंटू तीन एकम तीन और तीन इंटू चौदह गुणा करवाना है और भाग किसका देना है, दो इंटू एक का, तो टी का माना जाए, दो एकम दो का भाग देना, दो से चौदह सात बार और सात तीन इक्कीस, तो आपका ए अकेला उस काम को इक्कीस दिन में कर देगा, ऑप्शन नंबर बी राइट होगा। यदि लागत मूल्य बिक्री मूल्य का पिचानवे प्रतिशत हो तो उसके आधार पर लाभ का प्रतिशत कितना होगा। तो मान लो विक्रय मूल्य सौ रुपये है तो लागत मूल्य कितना हो जाएगा पिचानवे, यही बोला कि पिचानवे प्रतिशत हो, तो कितना लाभ हो रहा, पाँच प्रतिशत का लाभ, पाँच रुपये का लाभ हो रहा, प्रतिशत निकालना गुणा सौ से गुणा करवा दो, पाँच एकम पाँच और उन्नीस पंजे पिचानवे, उन्नीस का भाग देना सौ में कितनी बार जाएगा, उन्नीस पंजे पिचानवे कितने शेषफल बच रही है, पाँच शेषफल बच रही है, उन्नीस दूने अड़तीस, पाँच दशमलव दो के समथिंग आएगा, ऑप्शन नंबर डी राइट होगा, पाँच दशमलव दो छः प्रतिशत। एक विक्रेता ने अपनी वस्तुओं का तीन बटा चार हिस्सा चौबीस प्रतिशत लाभ पर बेचा, शेष लागत मूल्य पर बेच दिया, तदनुसार उसका कुल लाभ कितने प्रतिशत रहा। मान लो उसके पास कुल चार, तीन बटे चार हिस्से का मतलब मान लो उसके पास कुल चार वस्तुएं हैं और उसमें से तीन तो वो चौबीस प्रतिशत लाभ पर बेच रहा है और एक है जो उसी मूल्य पर बेच रहा है, तो तीन का हमें ज्ञात करना चौबीस प्रतिशत, तीन गुणा चौबीस बटे सौ, और यह कितना प्रतिशत होगा कुल का, तो कुल कितनी है, कुल है हमारे पास चार है और प्रतिशत निकालना है तो गुणा सौ से गुण कर दो, सौ से सौ कैंसिल, चार से चौबीस छः बार और छः तीन अठारह प्रतिशत हो जाएगा कुल का, ऑप्शन नंबर बी राइट हो जाएगा यहाँ पे। एक कार्यालय में चालीस प्रतिशत महिला कर्मचारी है, उनमें से चालीस प्रतिशत महिलाओं और साठ प्रतिशत पुरुषों ने मेरे पक्ष में मतदान किया, तदनुसार मेरे पक्ष में मतदान कितने प्रतिशत ने किया। चालीस प्रतिशत महिला है तो पुरुष कितने हो जाएंगे, साठ प्रतिशत, चालीस महिला साठ पुरुष है, चालीस प्रतिशत महिला, चालीस का चालीस प्रतिशत कितना हो जाएगा, जीरो कट जाएगा और चार चौके सोलह, और साठ प्रतिशत पुरुष, साठ का साठ प्रतिशत कितना हो जाएगा, जीरो कट जाएगा, छः छः के छत्तीस, सोलह और छत्तीस कितना हो जाएगा, बावन प्रतिशत ने मेरे पक्ष में मतदान किया, ऑप्शन नंबर डी राइट होगा।
सौ रुपए की एक वस्तु की कीमत पहले दस प्रतिशत बढ़ा दी जाती है, तत्पश्चात दस प्रतिशत और बढ़ा दी जाती है। सौ रुपए की है, दस प्रतिशत बढ़ाएँगे तो एक सौ दस बटे सौ, फिर और दस प्रतिशत तो एक सौ दस बटे सौ, तो कुल कितनी वृद्धि हुई? जीरो से जीरो, इस जीरो से ये जीरो, एक और दो जीरो से एक और दो जीरो, ग्यारह को ग्यारह से गुणा करेंगे एक सौ इक्कीस, तो कुल एक सौ इक्कीस हो जाएगी। वस्तु कितने की थी? सौ की थी, अब एक सौ इक्कीस की हो गई तो कितने प्रतिशत की वृद्धि हुई? इक्कीस प्रतिशत की। ऑप्शन नंबर बी राइट हो जाएगा। एक व्यक्ति 10 किलोमीटर प्रति घंटा की गति से साइकिल चलाकर अपने कार्यालय में छः मिनट की देरी से पहुँचा। जब उसने अपनी गति दो किलोमीटर प्रति घंटे कर दी तो वह छः मिनट पहले उस व्यक्ति के कार्यालय और उसके आरंभिक स्थान के बीच की दूरी क्या है? देखिए, पहले उसकी गति थी कम, ठीक है, मान लो उसके बीच की दूरी है एक किलोमीटर, सॉरी हाँ एक किलोमीटर है, तो समय कितना लगेगा? दस किलोमीटर प्रति घंटे से चलेगा तो वो एक बटे दस मिनट लगेगा, और फिर दो किलोमीटर बढ़ेगा तो एक बटे बारह लग जाएगा, दस का बारह हो जाएगा। बराबर कितना समय आ रहा? पहले दस मिनट छः मिनट लेट होता, फिर छः मिनट जल्दी पहुंचता, कितने मिनट का अंतर हो गया? बारह मिनट का। बटे घंटा में बदलना, एक घंटे में साठ मिनट होती है, ठीक है। यहाँ पे एलसीएम कितना आ जाएगा? दस और बारह का आ जाएगा साठ, ठीक है। दस का भाग कितनी बार जाएगा? छः बार, और बारह का भाग जाएगा पाँच बार, बराबर बारह बटे साठ, ठीक है। साठ से साठ कैंसिल, छः में से पाँच घटाएंगे, एक का मान कितना आ जाएगा? बारह, तो उनके बीच में दूरी कितनी है? बारह किलोमीटर की। ऑप्शन नंबर सी राइट होगा यहाँ पे। तीन सही एक बटे तीन माइनस दो सही एक बटे दो में भाग देना एक सही एक बटे चार का, और उसका एक बटे दो ज्ञात करना, और उसमें भाग देना एक बटे तीन प्लस एक बटे नौ, और उसका ज्ञात करना एक बटे पाँच, और फिर उन सभी का चार बटे तीन ज्ञात करना है। किस प्रकार करेंगे? सबसे पहले इस ऊपर वाली संख्या को हल करते हैं। ऊपर वाली संख्या कितनी दी गई है? तीन सही एक बटे तीन है, ठीक है। इन इसे सरल करेंगे, तीन तीन नौ और एक कितना हो जाएंगे? दस बटे तीन है, और माइनस कितना? दो दूने चार और एक पाँच बटे दो है, ठीक है। एलसीएम कितना आएगा? तीन और दो का छः आएगा, ठीक है। छः का तीन का भाग छः में दो बार और दस दूने बीस, दो का भाग छः में तीन बार और पाँच तीन पंद्रह, ठीक है। बीस में से पंद्रह घटाएंगे तो कितना आ जाएगा? पाँच बटे छः आ जाएगा। और अब हम क्या करेंगे, एक सही एक बटे चार का भाग देना है, तो चार एकम चार और एक पाँच बटे चार का भाग देना। भाग देने का अपना नियम चार बटे पाँच से गुणा करवा दो, पाँच से पाँच कैंसिल, कितना हो जाएगा? चार बटे छः। चार बटे छः का ज्ञात करना एक बटे दो, दो से चार कितनी बार कटेगा? दो बार, तो आ जाएगा दो बटे छः। काट कर सरल भी कर सकते हैं, एक बटे तीन आ जाएगा दो बटे छः का। तो ऊपर वाली संख्या आ गई एक बटे तीन, ठीक है, ये एक बटे तीन हो गई। नीचे वाली को सरल करते हैं। नीचे वाले को सरल किस प्रकार करेंगे? पहले इन दोनों का योग करते हैं। किस प्रकार करेंगे?
यहाँ पे एलसीएम आ जाएगा नौ और ऊपर क्या आ जाएगा, तीन का भाग नौ में जाएगा तीन बार, तो तीन और एक कितना हो जाएगा चार बटे नौ। चार बटे नौ का ज्ञात करना एक बटे पाँच, तो कितना आ जाएगा चार बटे नौ पंजे पैंतालीस। ठीक है, अब इसे सरल भाग देंगे तो उल्टा करके गुणा वही पैंतालीस बटे चार। ठीक है, तो कितना आ जाएगा, तीन से पैंतालीस कट जाएगा पंद्रह बार, तो कितना आ गया पंद्रह बटे चार। और पंद्रह बटे चार का ये ज्ञात करना जीरो पॉइंट जीरो चार बटे जीरो पॉइंट जीरो तीन, तो दो से पहले दशमलव है दोनों में, तो दोनों में आपस में पॉइंट कट जाएंगे और कितना आ जाएगा चार बटे तीन, तो इसका चार बटे तीन ज्ञात करना है। चार से चार कैंसिल और तीन का भाग पंद्रह में पाँच बार, तो इसका right answer option number B right हो जाएगा, पाँच होगा। तो यह थे गणित के पंद्रह मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। और नेक्स्ट पार्ट में हम करेंगे रीजनिंग के पांच अति महत्वपूर्ण प्रश्न। रीजनिंग का पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर दिया गया है। लेखक उपन्यास, लेखक क्या करता है, उपन्यास लिखता है, तो नृत्य निर्देशक क्या करता है, नृत्य करने का कार्य करता है। ऑप्शन नंबर बी राइट होगा यहाँ पे। छोटा लंबा विलोम शब्द दिया गया है। इसके अलावा पुरुष का स्त्री विलोम शब्द है, हल्का का भारी विलोम शब्द है, परंतु अपराध का विलोम शब्द तो निरपराध होगा, आरोप नहीं होगा। ऑप्शन नंबर डी राइट होगा यहाँ पे। पहले पाँच दिया गया, फिर आठ, पाँच और तीन आठ, आठ और तीन ग्यारह, ग्यारह और तीन चौदह, चौदह और तीन क्या हो गए सत्रह, और सत्रह को किस प्रकार लिखते हैं, इस प्रकार लिखेंगे हम सत्रह को। ऑप्शन नंबर बी राइट हो जाएगा। और सत्रह और तीन बीस सही है बिल्कुल। नेक्स्ट दिया गया ये एक चूहे को कुत्ता कहा जाए, कुत्ते को नेवला, नेवले को शेर, शेर को सांप, सांप को हाथी कहा जाए, तो पालतू पशु के रूप में किसे पाला जाएगा। यहाँ पे कौन सा पालतू पशु कुत्ता है, और कुत्ते को क्या कहा जाता है, कुत्ते को कहा जाता है नेवला। तो ऑप्शन नंबर ए राइट होगा, नेवले को पाला जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन और आज के वीडियो का लास्ट क्वेश्चन कि यदि M A D R S को D A M S A R, देखिए पहले तीन अक्षर उठाए एम ए डी और उसे उल्टा लिखा डी ए एम, फिर अंतिम तीन आर ए एस लिख उठाया और एस ए आर लिखा। इसी प्रकार आगे वाला एम यू एम है तो उल्टा लिखेंगे तो भी एम यू एम ही आएगा, केवल एक ही ऑप्शन में दिया गया डी में, तो ऑप्शन नंबर डी राइट हो जाएगा। बी ए आई को आई ए बी लिखा भी गया है। तो ये थे आज के वीडियो के पूरे पचास क्वेश्चन और नेक्स्ट पार्ट में हम लास्ट पेपर आपके पचासवें पेपर के पूरे पचास क्वेश्चन करेंगे और कल आपकी ये पुस्तक कंप्लीट हो जाएगी और उसके बाद में हम कुछ निश्चित शेड्यूल से काम करेंगे। तो रोज़ाना समय पर वीडियो पाना चाहते हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर लीजिए ताकि आने वाले वीडियो की पल पल की अपडेट आप तक पहुंचती रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू, धन्यवाद।